हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। हमारे चैनल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। I hope आपका दिन काफ़ी बढ़िया जा रहा होगा। तो आज हम बात करें DSSSB के पीजीटी मैथमेटिक्स के सिलेबस के बारे में, जिसमें हम बात करें ऑफिशियली डिटेल्ड सिलेबस क्या है और इसको क्या-क्या आपको पढ़ना है, कितना पढ़ना है। सबसे बड़ी बात यही होती है कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसमें आपको कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है, ये सब अगर आपको सही ढंग से पता हो तो आपकी तैयारी एक बिल्कुल एक सही पाथ पे चलती है। तो DSSSB का सिलेबस सबसे पहले तो कि कितना कितना आता है, क्या क्या आता है, सबके बारे में हम बात करेंगे। इसमें सिलेबस जो है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। पहला जो है उसका आपका जो है अप्लाइड मैथमेटिक्स का ही पार्ट है, लेकिन वो अ, नीचे लेवल का है, नीचे लेवल यानी इलेवन ट्वेल्थ लेवल का है। उसके बाद उसके बाद प्योर मैथमेटिक्स है, प्योर मैथमेटिक्स ट्वेल्थ और ट्वेल्थ से ऊपर वाली हो जाती है ग्रेजुएशन की, और उसके बाद अप्लाइड मैथमेटिक्स दोबारा से है, ठीक है, जिसमें न्यूमेरिकल एनालिसिस और ये सब पार्ट हैं। तो मैं आपको पूरा का पूरा बता रहा हूँ कि क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है, सारा का सारा आपको दिखाऊंगा। तो चलिए हम बिना किसी देरी के सीधा-सीधा स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को और सिलेबस को, ठीक है। तो चलिए देखिए देखिए मैथ्स का सिलेबस जो है DSSSB का वो काफ़ी वास्ट है। अगर मैं कंपेयर करूं बाकी एग्जाम से, जैसे kvs से अगर मैं कंपेयर करूं, अभी kvs का एग्ज़ाम हुआ था उससे थोड़ा सा वास्ट है। उत्तराखंड एलटी का एग्ज़ाम का जो सिलेबस हमने दिया था उससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए भी थे, और उसके बाद हमने प्रैक्टिस सेट दिए थे तो उससे भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए थे। तो अगर आपको इसके प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आप इसी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और आने वाले टाइम पे अभी इसके जो है हम प्रैक्टिस सेट प्रिपेयर करवा के आपको जो है इसी चैनल पे प्रोवाइड करवाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो इसके सिलेबस की बात करते हैं। सबसे पहला जो पार्ट है इसका वो आता है आपका सेट थ्योरी का, जिसमें सेट रिलेशन और फंक्शन जो है वो आपको मिलेगा। ट्वेल्थ लेवल पहले आता है, उसके बाद ट्वेल्थ लेवल के बाद में ग्रेजुएशन लेवल में क्या क्या आ रहा है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो क्या क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, सबके ऊपर बात करेंगे। तो सेट की डेफिनेशन, रिप्रेजेंटेशन यानी roster form, set builder form, ये सब आपको पढ़ना है। उसके बाद इसके types, empty, finite, infinite, equal, equivalent. Equivalent यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, इक्वल पढ़ लोगे तो इक्विवेलेंट भी जरूर पढ़ लेना आप, ठीक है। Subset, subset of real number, power set क्या होते हैं, सुपर सेट क्या होते हैं, universal set, Venn diagram, union intersection of set, difference difference of sets, complements of set, और एक चीज़ और है ऑर्डर्ड पेयर, ठीक है, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट्स। उसके बाद आ जाता है number of elements in the Cartesian product of two finite set. अगर दो का नहीं पूछते तो फिर पूछ लेते हैं Cartesian product of the real reals num reals with itself, मतलब R cross R cross R, definition of relation जिसको हम बोलते हैं। फिर पिक्टोरियल डायग्राम्स जिसको हम वेन डायग्राम बोलते हैं उसके ऊपर, ठीक है। और इसी के साथ साथ डोमेन को डोमेन रेंज रिलेशन की, ठीक है, फंक्शन की, फंक्शन और special kind of relation from one set to another, pictorial representation of a function, domain codomain range of a function, real valued function और डोमेन रेंज, इन सब की फंक्शन की। फिर उसके बाद फंक्शन के टाइप्स वगैरह हैं। तो ये सब आपको करना है। अब इसमें फंक्शन के टाइप्स यहाँ पे पूरे के पूरे लिख रखे हैं, जैसे कांस्टेंट है, आइडेंटिटी है, पॉलिनोमियल है, रैशनल, मॉड्यूलस, साइनम, ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर, लीस्ट इंटीजर भी आप पढ़ ही लेना, ठीक है। उसके बाद आ जाता है फंक्शंस का सम, डिफरेंस, मतलब जितने भी उसमें हो सकते हैं सारी की सारी चीज़ें।
आ, ये इन्होंने मिक्स करके डाल दिया यहाँ पे, वैसे सेट का था पूरा का पूरा पार्ट, सेट और फंक्शन को मिक्स कर रखा है। सम डिफरेंस प्रोडक्ट जो है वो क्वोशेंट वगैरह का ये सेट का पार्ट है, है ना। उसके बाद रिलेशन में बात करें तो equivalence relation mapping one one onto into जो है ये जो आती है आपकी फंक्शन में आती है, तो फंक्शन रिलेशन मिक्स कर दिया इन्होंने लिखने में थोड़ा सा, है ना। तो हमको तो पता ही है लेकिन ये है ना, तो वन वन ऑन टू जो होती है ये, है ना, और इन टू, ठीक है, ये सारी की सारी many one into one one onto, ये कंपोजिशन, ये जो है रिलेशन फंक्शन में कंपोजिशन तो रिलेशन और फंक्शन दोनों का हो सकता है, आ, ये है फंक्शन का पार्ट, ठीक है। तो ये आपको करना है, बाइजेक्टिविटी आपको पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन में इजी से क्वेश्चन आते हैं, इसके ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते, तो इसमें सीधा सीधा आपको थोड़ा बहुत पढ़ लेना है। इस टॉपिक को मैं बोलूँगा आप स्किप भी कर सकते हो, ठीक है, कोई ज़्यादा इतना वो है नहीं। उसके बाद आपको आ जाता है permutation and combination. Permutation and combination में आपको फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग करना है, जिसमें प्रिंसिपल ऑफ एडिशन मल्टीप्लिकेशन करते हैं। फैक्टोरियल नोटेशन क्या होती है वो पढ़ना है, फिर परम्यूटेशन का पूरा का पूरा, कॉम्बिनेशन का पूरा का पूरा, उसके बाद इसके फॉर्मुलेज जो आते हैं और सिंपल एप्लीकेशंस, ठीक है। अब ये सुनने में आसान लगता है, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें सर्कुलर परम्यूटेशन आती है, ठीक है, उसके बाद लाइन में परम्यूटेशन आती है, परम्यूटेशन के बहुत सारे टाइप्स आते हैं, रिपीटेशन, नॉन रिपीटेशन, ठीक है, बॉक्स मेथड, ठीक है, गैप मेथड, ये सारी की सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। कॉम्बिनेशन में भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है। तो सारा का सारा इसी चैनल पे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से करना है, और बहुत ही अच्छी वीडियोज़ इसके लिए आपको मिलने वाली हैं, ठीक है। उसके बाद कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करें तो कॉम्प्लेक्स नंबर पहला जनरल फॉर्म, ठीक है, क्या होती है कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में, आइटा का जो कॉन्सेप्ट है वो, algebraic properties of complex number, Argand plane के बारे में, पोलर रिप्रेजेंटेशन के बारे में, ठीक है। इसमें एक चीज़ नहीं लिखी हुई है जिसको हम बोलते हैं Euler, Euler form complex number की पूछी जाती है, ठीक है, तो वो भी आपको पढ़ लेनी चाहिए मेरे हिसाब से। उसके बाद fundamental theorem of algebra, solution of quadratic equation in complex number system, यानी जो आइटा वाला केस आता है, ठीक है, जिसमें डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो हो जाता है, उस वाले केस में जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो। उसके बाद मॉडुलस और argument of a complex number, square root of a complex number, ठीक है, और क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, ठीक है, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी वही वाला, ठीक है, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर। फिर ट्राइंगल इनइक्वालिटी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसके बनते हैं, मतलब ज़्यादातर एग्जाम्स में क्या होता है, जो ईजी एग्जाम्स होते हैं उसमें क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के क्वेश्चन ज़्यादातर आपको दिखते हैं, है ना। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे, या तो आपको मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट के क्वेश्चन आपको ज़्यादातर दिखेंगे। इसमें क्वेश्चन आपको ज़्यादातर दिखेंगे ट्राइंगल इनइक्वालिटी से और क्यूब रूट ऑफ यूनिटी से, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको ज़्यादा दिखेंगे। मॉडुलस आर्ग्यूमेंट के होते हैं लेकिन वो कंपैरेटिवली थोड़े से टफ लेवल पे होते हैं, ठीक है। लीनियर इनइक्वालिटी के बारे में थोड़ा बहुत बता देते हैं हम आपको। लीनियर इनइक्वालिटीज़ में सबसे पहले तो आपको algebraic solution of linear inequalities in one variable और नंबर लाइन पे उसकी रिप्रेजेंटेशन क्या होती है, वो किस तरीके से करते हैं हम, शेडिंग पोर्शन जो होता है वो करना है। फिर graphical solution of linear equalities two variables का, और उसको ग्राफिकली जो हम निकालते हैं एब्सोल्यूट इनइक्वालिटी का मीन जो निकालते हैं, ठीक है, ये सब एब्सोल्यूट वैल्यू जो निकालते हैं और इनइक्वालिटी का मीन जो निकालते हैं वो करना है। इसमें जो एक्स्ट्रा पार्ट है जो आपको पढ़ना है, ठीक है, ये तो ये हो गया दो चीज़ें। एक्स्ट्रा पार्ट जो है वो है कॉशी श्वार्ट्ज इनइक्वालिटी जो हम पढ़ते हैं, और चेबीशेव्स, ठीक है, इनइक्वालिटी, ये दो चीज़ें हैं जो है एक्स्ट्रा हैं, जो मैं बोल सकता हूँ ग्रेजुएशन लेवल पे आपको देखने को मिलेंगी, है ना। Equality of means, inequality of means, ये भी थोड़ा बहुत ये है कि ये तीन चीज़ें जो हैं आपको पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा एफर्ट लगाना पड़ेगा। आप कोई ग्रेजुएशन की बुक ले सकते हो, वरना हाँ आने वाले कोर्स में जो है उसमें पार्टिसिपेट आप कर सकते हो। बाइनोमियल थ्योरम की बात करते हैं। बाइनोमियल थ्योरम आपको पढ़नी है। इसमें क्या आता है, स्टेटमेंट आएगी, प्रूफ आएगी बाइनोमियल थ्योरम के पास्कल ट्रायंगल, ठीक है। जनरल टर्म, मिडिल टर्म और बाइनोमियल एक्सपेंशन आपको करना है। सिंपल एप्लीकेशन पढ़नी है बाइनोमियल थ्योरम की, और बाइनोमियल थ्योरम एनी इंडेक्स के लिए जो हम करते हैं वो वाला। Properties of binomial coefficient, simple application of approximation. एक चीज़ इसमें इन्होंने छोड़ रखी है जिसके ऊपर मैंने अभी आपको याद होगा कि अभी ही इस चैनल पर ही प्रीवियस ईयर पेपर सेट मैंने जो दिखाया है 2018 और 2020 का, तो उसमें मैंने बताया था कि बाइनोमियल के जो क्वेश्चन है वो ये तो आ ही रहे हैं, इसके साथ साथ ग्रेटेस्ट टर्म के भी क्वेश्चन आ रहे हैं, ग्रेटेस्ट कॉफिशिएंट और ग्रेटेस्ट टर्म के भी क्वेश्चन मैंने दिखाए थे आपको उसमें ना। तो बाइनोमियल के क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन जिसको बोल सकते हैं ना वो हैं इसमें। और अच्छे लेवल का मतलब ये नहीं है कि होंगे नहीं, अच्छे लेवल का मतलब ये है कि ट्वेल्थ से ज़्यादा अच्छे लेवल है, है ना। ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही आप ये सोचो कि बहुत ज़्यादा टफ है, नहीं ऐसा नहीं है, ट्वेल्थ से ज़्यादा अच्छा लेवल है, यानी ट्वेल्थ लेवल से थोड़ा सा अच्छा है, ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ से जो होता है। सीक्वेंस एंड सीरीज़ की बात कर लेते हैं। सीक्वेंस एंड सीरीज़ में आपको सबसे पहले अर्थमेटिक सीरीज़ पढ़नी, फिर ज्योमेट्रिक, फिर हार्मोनिक प्रोग्रेशन, ये तीनों की तीनों अर्थमेटिक, ज्योमेट्रिक और हार्मोनिक प्रोग्रेशन पढ़नी है। इसके बाद इसकी जनरल टर्म आ जाती है, sum of n terms of A P, G P and H P आ जाएगा। Arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean आ जाएगा। और उसके बाद इसमें रिलेशन, ठीक है, रिलेशन जो होता है वो निकालना है, ठीक है, यानी जी एम स्क्वायर वाला है ना, जी एम स्क्वायर बराबर A M into H M, है ना, arithmetic mean into harmonic mean. इसमें से कौन सा, ये तो एक रिलेशन बताया, इसमें से कौन सा बड़ा होता है, छोटा होता है, क्या क्या रिलेशन होते हैं, वो सारा का सारा, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है ज्योमेट्रिक और हार्मोनिक मीन के बीच में रिलेशन। उसके बाद स्पेशल सीरीज जो आ जाती है जिसको कन्वर्ट करा जाता है ए पी, जी पी और एच पी में, वो वाली स्पेशल सीरीज। फिर अर्थमेटिक और ज्योमेट्रिक सीरीज जो होती है और एक्सपोनेंशियल और लॉगरिथमिक सीरीज, ये आपको देखना है। लॉगरिथमिक में सीरीज में जो आपको करना है वो थोड़ा सा ग्रेजुएशन का शुरुआत का पोर्शन करना है, शुरुआत का यानी फर्स्ट सेमेस्टर वाला जो होता है, ठीक है। उसके बाद आ, बात करें तो नंबर थ्योरी जो है वो आपका आएगा आपका ग्रेजुएशन लेवल का, थोड़ा सा इसमें भी ज़्यादा नहीं पूछते लेकिन अच्छा पूछते हैं। तो पियानोज ऑक्सियम पूछते हैं वो, ग्यूसी पियानो ने जो दिया था, ठीक है। उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ इंडक्शन तो वही है, ठीक है, फर्स्ट प्रिंसिपल, सेकंड प्रिंसिपल और थर्ड प्रिंसिपल।
Basis representation of theorem, representation theorem sorry, greatest integer test, function test of divisibility, Euclid's algorithm और यूनिक फैक्टराइजेशन थ्योरम, ये अच्छी थ्योरम है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है sum of divisors of a number, Euler's totient function, Euler's पढ़ते हैं, वैसे इसका नाम आइलर है, यूलर्स पढ़ते हैं ज़्यादातर, ठीक है लोग, आइलर्स टोशेंट फंक्शन और theorem of Fermat and Wilson, ये बहुत ही आसान है। फर्मेट और विल्सन ने जो टोशेंट फंक्शन जो दिया था ये बहुत ही मतलब ईजी है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। नंबर नंबर थ्योरम में सबसे आसान होता है इसको पढ़ना, ठीक है। पियानोज ऑक्सियम भी आसान है, ठीक है, ज़ीरो को काउंटेबल बता दिया था उन्होंने पियानो ने ना, क्यूसी पियानो ने, तो ज़्यादा टफ नहीं है ये, ठीक है। मतलब पढ़ने में ऐसा लग रहा होगा, आपने पहली बार पढ़ा होगा अगर, तो पढ़ने में ऐसा लगेगा कि हाँ ये टफ है, लेकिन बहुत ही ईजी है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको क्या करना है, रियल और कॉम्प्लेक्स नंबर सिस्टम पे दोनों की क्वाड्रेटिक इक्वेशन के आपको पढ़ना है। उसके बाद relation between roots and coefficients, nature of root यानी वो डी के बेसिस पे हम जो निकालते हैं डिस्क्रिमिनेंट के बेसिस पे, वो आपको करना होगा। फिर formation of quadratic equation with given roots, symmetric function of roots, equation of reduce, equation reducible to quadratic equation, ठीक है। जैसे आपको बोल दिया जाएगा कि y प्लस वन की पावर मान लेते हैं फोर दे रखा है, plus three y plus one का स्क्वायर दे रखा है, plus two equal to zero, आपको इसको सॉल्व करना है। तो y प्लस वन का होल स्क्वायर को अगर आप x मानोगे, है ना, तो इसका ये x square plus three x plus two, ऐसे बहुत सारी इक्वेशंस बना सकते हैं, है ना, इक्वल टू ज़ीरो। तो ऐसे रिड्यूसिबल फॉर्म जो बोलते हैं हम इसको, तो ये सारा का सारा आपको सॉल्व करना पड़ेगा और इसके क्वेश्चंस आपको करने हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं symmetric function of the roots of the equation and common roots, ये आपको करने हैं। फिर आ जाते हैं आपके पास में एक पोर्शन आ जाता है मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट का। मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट किस लेवल की आ रही है आपको ये सबसे ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता है कि भाई पढ़ना है तो कहाँ तक पढ़ना है, क्योंकि मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट ट्वेल्थ से स्टार्ट हो रही है और ग्रेजुएशन तक चल रही है, तो आपको पढ़ना जो है वो किस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं उसके हिसाब से बात करते हैं। तो डिटर्मिनेंट पढ़ना है, मैट्रिसेस पढ़नी है, ठीक है, जो ट्वेल्थ लेवल की है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट पढ़नी है, उसके बाद एरिया ऑफ ट्राइंगल पढ़ना है, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन, एडजॉइंट और इनवर्स, उसके बाद कंसिस्टेंसी ऑफ लीनियर इक्वेशन अगर आपको याद होगा, फिर solution of simultaneous linear equation, और ट्वेल्थ लेवल से थोड़ा सा ऊपर बस आपको पढ़ना है। इसमें आइगन वैल्यूज़ नहीं आती हैं, ठीक है, आइगन वैल्यू के क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर सेट में तो नहीं देखे, ठीक है। बाकी आप इसको अगर पढ़ना चाहो, अगर आपके पास में टाइम मिलेगा, आइगन वैल्यू, आइगन वेक्टर और रैंक एक बार आप देख सकते हो, ठीक है। फिर टू डी आ जाती है, <clears throat> यानी टू डायमेंशनल ज्योमेट्री। तो Cartesian system of rectangular coordinates in a plane, distance formula, section formula, ठीक है, area of triangle, condition of collinearity of three point centre in centre, ठीक है, उसके बाद लोकस और इसकी इक्वेशन, फिर translation trans translation of axis, okay, ठीक है, slope of a line, parallel perpendicular lines, intercept of on of a line on the coordinate axis, various forms of equations of a line, intercept form of a line, intersection of lines, angle between two lines, condition of concurrence of three lines, मतलब वो ऐसे होता था ना, याद है आपको, तीन लाइन अगर कॉन्करेंस होंगी तो, है ना, डिटर्मिनेंट के बेसिस पे हम उसकी कंडीशन निकालते हैं। तो distance of a point from a line, equation of internal and external, external bisector of angle, ठीक है, इंटरनल और एक्सटर्नल बाइसेक्टर या एंगल बाइसेक्टर से हम जब जैसे निकालने का तरीका होता था, अगर मान लेते हैं ये, ये दो लाइन है, इसको एक एंगल से ऐसे बाइसेक्ट कर रही है ये, ठीक है, तो इसमें इंटरनल और एक्सटर्नल बाइसेक्टर निकालने के लिए जो फॉर्मूला यूज़ होता था उसको करेंगे हम, ठीक है। उसके बाद <clears throat> लाइन बाइसेक्टर बोलते हैं वैसे हम इसको। फिर कोऑर्डिनेट ऑफ सेंट्रॉइड, ऑर्थोसेंटर, ठीक है, और <clears throat> सरकम सेंटर, ये करना है आपको। Equation of family of line passing through the point of intersection of two lines, homogeneous equation of second degree in x and y, angle between the pair of line through the origin, combine equation of the bisector of angle between the pair of lines. उसके बाद बोल रखा है condition for general and second degree equation to represent a pair of lines, points of intersection and angle between two lines, standard form of equation of a circle, general form of equation of a circle, ठीक है, रेडियस, फिर सेंटर बोल रखा है, पैरामेट्रिक फॉर्म बोल रखी है, इन्होंने सर्कल का पार्ट इसी में डाल दिया, वैसे सर्कल अलग सा चैप्टर है, है ना। उसके बाद टेंजेंट और, अ, टेंजेंट के बेसिस पे जो वो सर्कल पे जो टेंजेंट लगता है उसका पूरा का पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने। देखो, equation of family of circle through the intersection of two circles, condition for, uh, two circle, two intersecting circle to be orthogonal, orthogonal की जो कंडीशन होती थी वो वाली, जी वन जी टू वाली, है ना। सेक्शन ऑफ कॉन, ये, अ, अ, कॉनिक सेक्शन का पार्ट है लेकिन इन्होंने इसमें डाल दिया है। अ, equation of conic section, parabola, uh, ellipse, hyperbola, standard forms में। फिर condition for a line y is equals to m x plus c to be tangent, uh, and points of tangency, ठीक है। तो मतलब ये क्या कर रखा है उन्होंने, जो कॉनिक सेक्शन है उसी को लाइन की जो कंडीशन होती थी ना सारी की सारी, वो लाइन ज्योमेट्री में डाल दी उन्होंने टू डी में, ये सारा का सारा आपको पढ़ना है। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में वही पढ़ना जो हम पढ़ते हुए आए हैं, पॉजिटिव नेगेटिव एंगल्स जो पढ़ते थे हम, ठीक है। फिर मेजर रेडियन डिग्री वैल्यूज़ का जो हम पढ़ते थे, ठीक है, कन्वर्जन कैसे कैसे होता है एक का दूसरे में, रेडियन का डिग्री में, डिग्री का रेडियन में, डेफिनेशन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की यूनिट, अ, सर्कल की हेल्प से। फिर ग्राफ जो होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के, sine x plus y, cos x plus y, ये सारे के सारे, मतलब इसमें तो दो तीन फॉर्मूले लिख रखे हैं इन्होंने, लेकिन सारे के सारे फॉर्मूले, ठीक है, जितने भी फॉर्मूले होते हैं सारे प्रूफ सारे के सारे, साइन कोसाइन और सब के सब। हाइट एंड डिस्टेंस भी आपको करना है, यानी इसमें ना ट्रिग्नोमेट्री अगर मैं बोलूँ तो ट्रिग्नोमेट्री के लिए आप एक अच्छी सी बुक सजेस्ट, अ, मतलब एक अच्छी सी बुक ले सकते हो, अ, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री के आपको ज़्यादातर क्वेश्चन मिल जाए, ठीक है, और फॉर्मूले सारे मिल जाएँ, तो उसको आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आ जाता है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आपको डोमेन रेंज, प्रिंसिपल वैल्यूज़ जो ब्रांचेज होती हैं वो करनी है, ग्राफ करना है इसका। उसके बाद, अ, एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज़ कर लेनी है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की सारी की सारी। तो इसके लिए आप अगर खाली ट्वेल्थ लेवल की कर रहे हो तो ओपी मल्होत्रा बहुत अच्छी बुक है, उससे भी कर सकते हो, ठीक है। ठीक, मतलब स्टार्ट अच्छा मिल जाएगा आपको, ये नहीं कह रहा हूँ कि बहुत अच्छी बुक है, बट स्टार्ट करने के लिए अच्छा है, आप बेसिक क्लियर हो जाएंगे आपके, ठीक है। उसके बाद डिफरेंशियल कैलकुलस की बात करते हैं। डिफरेंशियल कैलकुलस में polynomial, rational, trigonometric, logarithmic, exponential function, inverse function, graph of simple function, limit, continuity, differentiability, derivative, geometric interpretation of the derivative, derivative of sum, difference और प्रोडक्ट, क्वोशेंट ऑफ फंक्शन, ये सारा का सारा है भाई, बहुत सारा है ये तो, ठीक है। उसके बाद आपको बोल रखा है derivative of polynomial trigonometric function, मतलब सुनने में ज़्यादा लग रहा है, एक्चुअल में है ही वही, चेन रूल वगैरह है, ठीक है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डेरिवेटिव है, इम्प्लिसिट फंक्शन का, इम्प्लिसिट फंक्शन का डेरिवेटिव है, और एक्सपोनेंशियल फंक्शन, लॉगरिथमिक फंक्शन, इन सब का डेरिवेटिव डेरिवेटिव है। उसके बाद पैरामेट्रिक फॉर्म है, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, लैग्रांजेस और रोलेस थ्योरम दोनों है भाई, है ना। लैग्रांजेस मीन वैल्यू थ्योरम है, रोलेस थ्योरम है, दोनों है, और इसका ज्योमेट्रिक इंटरप्रिटेशन जो है वो भी है, ठीक है। तो ये सारा का सारा करना है। और इसमें एक चीज़ रह गई है, शायद यहाँ पे लिखी भी नहीं है, derivative of function with respect to another function, उसके क्वेश्चन भी आते हैं। जैसे आपसे बोल दिया जाता है कि साइन एक्स का डेरिवेटिव भैया ई की पावर एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा, ई की पावर एक्स के रिस्पेक्ट में साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, तो ये पूछ लिया जाता है, तो ये कैसे निकालेंगे वो भी आपको करना है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स की बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में आपको रेट ऑफ चेंज पढ़ना है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन करना है, monotonically increasing, monotonically decreasing, tangent और नॉर्मल करना है, अप्रोक्सीमेशन करना है और मैक्सिमा मिनिमा करना है। ये क्लास ट्वेल्थ का आपको दिख जाएगा, चा, चारों पांचों चीज़ें जो भी लिखी हुई है यहाँ पे। क्लास ट्वेल्थ में हर चीज़ की एक एक एक्सरसाइज है, है ना, तो आप इसको ये सब करना है आपको। इंटीग्रल कैलकुलस में बात करें तो फंडामेंटल इंटीग्रेशन आपको करना है, ट्रिग्नोमेट्रिक, और किन किन चीज़ों का पढ़ना है वो सारा का सारा यहाँ पे लिख रखा है। बाय पार्ट करना है, पार्शियल फ्रैक्शन करना है, और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज़ करके, ठीक है। उसके बाद basic properties of definite integration, जो सात आठ प्रॉपर्टीज़ हैं, आठ आठ नहीं नौ प्रॉपर्टीज़ हैं शायद उसकी, है ना। फिर फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस आ जाता है, फिर एवोल्यूशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन और application of definite definite integration, area under the curve जो होता है ना, वो आपको पूरा का पूरा करना है, जिसमें सर्कल आ जाएगा, parabola, ellipse, area between two curves, कोई भी दो कर्व्स के बीच में भी आ जाएगा, ठीक है। तो वो सारा का सारा आपको करना है। डिफरेंशियल इक्वेशन में सबसे बड़ी चीज़ और अच्छी चीज़ है जिसका क्वेश्चन कभी भी नहीं छूटता, वो है ऑर्डर और डिग्री। ऑर्डर और डिग्री तो करनी ही करनी है आपको भाई, ऑर्डर और डिग्री का एक क्वेश्चन आपका मिनिमम बनता है, ठीक है, मैक्सिमम तो आप बनाते रहो, ठीक है। उसके बाद general and particular solution of a differential equation, formation of a differential equation whose general solution is given, okay, और solution of a differential equation by method of variable separation method जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन करनी है, वेरिएबल सेपरेशन मेथड करना है, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड डिग्री की, बस फर्स्ट डिग्री की, sorry, homogeneous differential equation first degree की करनी है। और उसके बाद solution of linear differential equation, linear differential equation को आपको करना है वही वाला, क्या याद है, d y by d x plus p y is equals to q, है ना, plus p y is equals to q, ये वाला लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन को, इसको आपको ना आ, इसका सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, इंटीग्रेशन फैक्टर करके, फिर पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकाल के, वो आपको पूरा का पूरा करना है। वेक्टर की बात करें तो वेक्टर में वेक्टर scalar quantities, magnitude, direction vector, direction of a vector, direction cosine करने हैं, डायरेक्शन रेशियोज करने हैं और टाइप्स जो होते हैं सारे के सारे करने हैं। इसमें कुछ एग्जाम्पल के लिए टाइप लिख रखे हैं उन्होंने, जैसे zero, unit, equal, parallel, collinear, ये कुछ एग्जाम्पल के टाइप लिखे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि बस ये चार पांच ही करके जाने हैं, ठीक है ना। Position vector of a point, position vector क्या होते हैं, नेगेटिव वेक्टर क्या होते हैं, कंपोनेंट क्या होते हैं, एडिशन कैसे निकालते हैं, जिसमें एडिशन का अगर बात बोल दी उन्होंने तो एडिशन में ये बात भी याद रखिएगा कि इसमें ट्राइंगल लॉ और पैरेललोग्राम लॉ भी लग जाएगा, जिसमें पॉलीगन लॉ होता है वो भी लग जाएगा। Multiplication of a vector by a scalar, position vector of a point divided dividing a line segment in the given ratio, scalar product जिसको डॉट प्रोडक्ट बोलते हैं, ठीक है, प्रोजेक्शन निकालना है। उसके बाद वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट, अगर आप ये सब कर लोगे तो एक दो चीज़ें और कर लीजिएगा, वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट और स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, वो ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद थ्री डी आ जाती है, थ्री डी में आ जाएगा आपका coordinates of a point in a space. उसके बाद आ जाएगा distance between two points, section formula, direction cosine और direction ratios of a line joining two points, Cartesian and vector equation of a line, coplanar and skew lines, shortest distance between two lines, uh, Cartesian and vector equation of a plane. उसके बाद angle between two lines, two planes and a line and a plane, distance between of a line from a plane. फिर स्केलर और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, ये देखो ये इन्होंने आगे लिख रखा है यहाँ पे थ्री डी में, ठीक है। उसके बाद आ जाता है application of vector in plane geometry, okay. Equation of sphere, sphere भी करना पड़ेगा भाई आपको, सेंटर जो है और रेडियस ये क्या होता है, कैसे कैसे निकालते हैं, इसके ऊपर एक वीडियो शायद हमने बना भी रखी है, एक और बना देंगे आपके लिए सिलेबस के साथ में, ठीक है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आई मीन। फिर diameter form of sphere, equation of sphere और आ, बाकी पूरा का पूरा इक्वेशन ऑफ स्फेयर का पूरा पार्ट, ठीक है। उसके बाद स्टैटिस्टिक्स में आ जाते हैं, मीन मॉड और मीडियन तो करना ही है भाई, है ना, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी जिसको हम बोलते हैं। फिर मेजर ऑफ डिस्पर्जन करना है आपको, जिसमें mean deviation, median deviation, variance, standard deviation, ठीक है, अनग्रुप्ड और ग्रुप डेटा का। फिर analysis of frequency between frequency distribution with equal mean but different variances, ठीक है, ये कुछ नया है, ये भी थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा आपको, है ना, क्लियर है। प्रोबेबिलिटी में बात करें, प्रोबेबिलिटी में random experiment, outcome, sample space events, occurrence of events, exhaustive events, mutually exclusive, inclusive, ठीक है, uh, ये सारे के सारे करने हैं। फिर probability of an event, probability of not and nor, ठीक है, और बट not, है ना, है ना। तो ये सारा का सारा जितना भी इवेंट्स है ये सारा का सारा करना है। मल्टीप्लिकेशन थ्योरम भी करनी है आपको, कंडीशनल भी करनी है, इंडिपेंडेंट इवेंट, डिपेंडेंट इवेंट दोनों, बेस थ्योरम, रैंडम वेरिएबल जो होता है वो जो टेबल बना के जो करते हैं, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन और पॉइजन रेशो, ठीक है। पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो आपको ट्वेल्थ में नहीं मिलेगा, थोड़ा सा आपको उसके लिए आगे जाना पड़ेगा। और इसकी प्रॉपर्टी, बाइनोमियल और पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन और उसकी प्रॉपर्टी, तो उसके अगर क्वेश्चन चाहिए थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा। क्वेश्चन हम आपको वैसे तो इस चैनल पे प्रोवाइड करवा देंगे, तो ज़्यादा सोचिएगा ना, ठीक है। अब आ जाता है इसका बीएससी का पोर्शन, मतलब ये तो आपका था ट्वेल्थ लेवल तक का, जिसमें हमने थोड़ा बहुत बीएससी का पोर्शन भी डाल रखा था इन्होंने।
अब लीनियर अलजेब्रा है इसमें, लीनियर अलजेब्रा में vector space, vector sub space और इंडिपेंडेंस और in vector spaces, existence of basis, row और column space of a matrix, sum and intersection of sub space, linear transformation and matrices, kernel, kernel पूछा है, इमेज पूछा है, आइसोमॉर्फिज्म पूछा है, चेंज ऑफ बेसिस पूछा है, ठीक है, और सिमिलैरिटी, रैंक, नलिटी। जैसे कि मैंने बोला था मैट्रिसेस जब आप पढ़ोगे तो रैंक ज़रूर पढ़ लेना। ये इसमें नहीं आई तो इन्होंने क्या करा, ग्रेजुएशन वाले पार्ट में डाल दिया। फिर inner product space, orthonormal sets and the Gram Schmidt process, the process of least squares, basic, basic theory of eigen vector and eigen values, वही बात हो रही है जैसा कि मैंने बोला था कि इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। Algebraic and geometric multiplicity of eigen values, diagonalization of matrices, application to system of linear differential equation, generalized inverse of matrices, Moore Penrose generalize inverse, ये भाई ये भी पढ़ना पड़ेगा आपको। Real quadratic forms, reduction and classification of quadratic forms, index and signature triangular reduction of a pair of forms, फिर है singular value decomposition, extrema of quadratic forms और जॉर्डन कैनोनिकल फॉर्म जो होती है वेक्टर एंड मैट्रिक्स डिकम्पोजिशन की, ये तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है आपका, है ना। उसके बाद एनालिसिस का पार्ट, ठीक है, monotonic function, function of bounded variation, real valued function, continuous function, उसके बाद एब्सोल्यूट कंटिन्यूटी ऑफ फंक्शन, ठीक है, standard properties, uniform continuity of sequence, ठीक है, ऑफ फंक्शन, उसके बाद यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस, पावर सीरीज जो होती है, radius of convergence, Riemann Stieltjes, ठीक है, इंटीग्रेशन, स्टैंडर्ड प्रॉपर्टीज, उसके बाद आ जाती है multiple integrals and their evaluation by repeated integration, change of variable in multiple integration, uniform convergence in improper integrals, differential under sign of integral और लिबनिस रूल, ठीक है। फिर आ जाता है इसमें Dirichlet integral, Liouville's extension, introduction to n dimensional Euclidean space, open and close intervals. अब भाई ये दिख रहा है आपको, ये सारा का सारा आपको करना है, है ना। ये लास्ट का ये बचा है, ये रहा पूरा का पूरा। लाप्लासेस ट्रांसफॉर्मेशन भी है इसमें, मेलिन्स इन्वर्जन थ्योरम भी है। तो आपको अगर मैं बात करूं भाई, देखो अ, सबसे पहले मैं आपको राय जो देना चाहूँगा अपने हिसाब से, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, राय मैं ये देना चाहूँगा, आपका 200 का जो है ये एग्ज़ाम आएगा, है ना। 100 का जो है वो ये आएगा ऊपर वाला, मतलब इसमें दो पार्ट में डिवाइडेड होता है भाई पूरा का पूरा सेट, एक तो 100 में, एक 200 में। 100 होता है जनरल पेपर और 200 होता है सब्जेक्ट स्पेसिफिक। आपकी जो मेरिट जाती है वो जाती है 147 से 145 के बीच में, ठीक है, जो अभी तक गई है, मैथमेटिक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। बाकी जो है अभी अगर कंपटीशन की बात करें बढ़ रहा है, तो आई थिंक 160 170 भी अगर आप टारगेट लेके चलोगे, 200 प्लस का भी लेके चलोगे तो आपको सारा का सारा पोर्शन नहीं करना। तो पहले आप जो है ट्वेल्थ का पोर्शन कवर करो और वो पोर्शन कवर करो जो आपको ज़्यादा मार्क्स दे सकते हैं और छोटे हैं, ठीक है। उसके बाद इस पे आना, ग्रेजुएशन का पोर्शन जो है वो आपका बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और बहुत ज़्यादा, जैसे हीन बॉरेल थ्योरम है, ये सब है, ये नेट के लिए पढ़ते हैं ज़्यादातर बच्चे, नेट और जेआरएफ के लिए, है ना। मान लेते हैं कि इसका इतना जो है लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा इसमें, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा तो आपका टाइम ज़्यादा ख़राब होगा। जैसे कॉन्टूर इंटीग्रेशन हो गया, ठीक है, कॉशी इंटीग्रल फॉर्मूला हो गया, ठीक है, कॉशी रिमान इक्वेशन हो गई, तो इसमें एनालिटिक फंक्शन हो गया, इसकी पूरी पूरी बुक भी है अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो। तो आपका टाइम अगर कम खर्च करना है आपको, सबसे पहले ट्वेल्थ वाला पोर्शन जितना भी है वो कवर कर लो। उसके हिसाब से अभी मैं आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवाऊंगा और प्रीवियस पेपर भी प्रोवाइड करवाऊंगा। आप ये देख लीजिए कितने क्वेश्चंस आपके जो हैं वो बन रहे हैं, ठीक है। जितने क्वेश्चन अगर आपके बन रहे हैं सफिशिएंट हैं तो ठीक है, नहीं बन रहे तो फिर टॉपिक वाइज जाइए कि इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं और उसके हिसाब से आपको जो है टॉपिक तैयार करने चाहिए मेरे हिसाब से। तो एक तरीके वाली, मतलब एक खाली हार्ड वर्क करके कुछ नहीं होगा, स्मार्ट वर्क थोड़ा सा हमारे को करना है। तो इसके ऊपर हम आ, सारा का सारा आपको पूरा कंटेंट आपको देंगे, उसकी कोई फिक्र ना करिए। बाकी आज के लिए इतना ही। इसकी जो पीडीएफ होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, ताकि खाली आप वीडियो ही ना देखो बार बार, है ना। तो पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लेना, ताकि आपके पास में पड़ा रहे और इसको आप इसके तरीके से आप पढ़ते रहें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और इसको वीडियो को जितना हो सके शेयर ज़रूर करिएगा भाई, ठीक है। Thank you.